U N के ग्लोबल आतंकी घोषित किए जाने के बाद मुंबई हमले के आरोपी आतंकी हाफिज सईद के बहनोई Abdul Rehman Makki ने Pakistan की कोट लखपत जेल से अपना एक वीडियो जारी किया है। मक्की ने वीडियो में कहा है कि जिन आरोपों के आधार पर उसे ग्लोबल आतंकी घोषित किया है वो सब भारत सरकार की तरफ से फैलाई गई अफवाहें हैं। मक्की कह रहा है कि मैं कभी Osama Bin Laden, al Zawahiri से नहीं मिला। Pakistan Lashkar-e-Taiba के लीडर Abdul Rehman Makki ने आतंकी संगठन al qaeda और इस्लामिक स्टेट से जुड़े होने के आरोपों को खारिज किया। उसने कहा कि इन दोनों आतंकी संगठनों की विचारधारा उससे बिल्कुल अलग है। कई आतंकी हमलों के आरोपी मक्की ने ये भी कहा कि वो al qaeda और I S I S की ओर से किए गए सभी हमलों की निंदा करता है। मक्की ने अपने वीडियो में कश्मीर को भी घसीटा। उसने कहा कि वो Pakistan के कश्मीर पर लिए गए स्टैंड से पूरी तरह सहमत है। खुद को ग्लोबल आतंकी घोषित किए जाने के फैसले पर मक्की ने U N S C पर आरोप लगाया कि सही प्रोसेस को फॉलो नहीं किया गया था। आतंकी Abdul Rehman Makki ने अपने वीडियो में इस बात को भी नकारा है कि वो साल उन्नीस सौ अस्सी में इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ इस्लामाबाद में फैकल्टी मेंबर रहते हुए al qaeda और अफगान कमांडरों से मिला था। Pakistan के पंजाब राज्य की जेल में साल दो हज़ार उन्नीस से कैद है। साल दो हज़ार बीस में मक्की को दो आतंकी हमलों का भी दोषी ठहराया जा चुका है। आपको बता दें कि मक्की वही आतंकी है जिसे ग्लोबल आतंकी घोषित किए जाने में चीन ने अड़ंगा डालते हुए वीटो पावर का इस्तेमाल किया था। वहीं संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि और राजदूत सैयद अकबरुद्दीन ने मक्की के ग्लोबल आतंकी घोषित किए जाने के बाद कहा था कि इससे दुनिया में ये समझ बन रही है कि चीन भारत को रोक नहीं सकता है, कि अभी कहीं और भी हैं जिन्हें ग्लोबल आतंकी घोषित करवाना है। अब्दुल रहमान का ग्लोबल आतंकी घोषित करने वाले कमेटी ने उसे भारत में कई हमलों के लिए जिम्मेदार ठहराया था, जिसमें बाईस दिसंबर दो हज़ार में लाल किले पर हुआ हमला भी शामिल किया गया। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel T V nine Bharatvarsh.